नमस्कार, मैं हूं संगीता राय। Purvanchal Express News के इस वेब पोर्टल में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता राम सकल यादव की यह विशेष रिपोर्ट। Azamgarh सपा के राष्ट्रीय महासचिव राजीव राय के घर हुई आयकर विभाग की छापेमारी से नाराज Azamgarh जिले में समाजवादी पार्टी के नेताओं ने सरकार के खिलाफ मंगलवार को मोर्चा खोल दिया और सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते हुए पार्टी कार्यालय से डीएम कार्यालय तक जुलूस निकालकर प्रदर्शन किया। इस दौरान सपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता डॉक्टर अभिषेक राय ने कहा कि प्रदेश की योगी सरकार ब्राह्मण और भूमिहारों का उत्पीड़न कर रही है। कानपुर के व्यवसायी पीयूष जैन ने जब भाजपा को अधिक चंदा देने से इनकार किया तो उसके यहाँ रेड डलवा दी। उन्होंने डिप्टी cm केशव प्रसाद मौर्य के बयान को पलटवार करते हुए कहा कि केशव स्टूल मंत्री ही रह गए। सपा नेताओं के यहाँ आयकर विभाग की छापेमारी से नाराज समाजवादी पार्टी के नेताओं ने सपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता डॉक्टर अभिषेक राय के नेतृत्व में पार्टी कार्यालय से जुलूस निकालकर डीएम कार्यालय पर पहुंचे और मांगों का ज्ञापन जिला प्रशासन के माध्यम से राज्यपाल को सौंपा। इस दौरान सपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता डॉक्टर अभिषेक राय ने कहा कि सपा के राष्ट्रीय महासचिव राजीव राय के घर सरकार ने आयकर की रेड डलवाया, उनका 17 घंटे तक उत्पीड़न किया गया, लेकिन 17,000 रुपये ही मिले। उन्होंने आरोप लगाया कि प्रदेश सरकार भुइयां और ब्राह्मणों का उत्पीड़न कर रही है। उन्होंने कहा कि सपा की विजय यात्रा से उमड़े जन समर्थन को देखकर सपा के नेताओं के घर छापेमारी करा रही है। आज आयकर को लाए हैं, कल ईडी और सीबीआई को लाएंगे। यह भाजपा के डर और हताश को दिखाता है। उन्होंने कहा कि कानपुर के व्यापारी पीयूष जैन से भाजपा के लोगों ने अधिक चंदा मांगा, जब उन्होंने देने से इनकार कर दिया तो उनके घर छापेमारी की गई। पीयूष जैन ने भाजपा नेताओं की नजदीकियां जगजाहिर हैं। प्रदेश के डिप्टी cm केशव प्रसाद मौर्य की समाजवादी पार्टी के बयान पर पलटवार करते हुए सपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता अभिषेक राय ने कहा कि स्टूल मंत्री जी हमें ज्ञान देना दे, जिनको 5 सालों तक कुर्सी नहीं मिल पाई है, न वे आज तक अपने समाज का भला नहीं कर पाए हैं। अभी तक वे स्टूल पर ही बैठते हैं, वह ऊपर से खुद आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं। अगर वे ऐसी बात कहेंगे तो यह हास्यप्रद है।
देखिए, जो ये भूमिहार समाज का उत्पीड़न हो रहा है इस सरकार में, उसके खिलाफ आज हमने ज्ञापन दिया। हमारे राष्ट्रीय प्रवक्ता और राष्ट्रीय सचिव माननीय श्री राजीव राय जी के घर पे इनकम टैक्स की रेड पड़ी और वो साजिशन रेड थी। 17 घंटे में उन्होंने उनको टॉर्चर किया और 17,600 रुपये लेके गए। बताइए कितना हास्यास्पद है कि इस तरह की रेड पड़ी और 17,600 रुपये उनसे वो निकाल के ले जा रहे हैं। 25 साल से वो इनकम टैक्स रिटर्न भरते रहे, एक भी नोटिस या कोई चीज़ नहीं। ये सिर्फ सरकार की हताशा और निराशा है कि वो समाजवादियों के विजय रथ से एकदम डर गए और घबराहट और बौखलाहट में ये काम कर रहे हैं।
सरकार तो कह रही है कि अगर कर नहीं तो डर किस बात का?
हमें कहाँ डर है, सांच को कहाँ आँच है, हम कहाँ डर रहे हैं? हम ये कह रहे हैं कि ये हमें दबाने के लिए, झुकाने के लिए अगली बार ईडी ले आएंगे, सीबीआई ले आएंगे, लेकिन समाजवादी झुकेंगे नहीं। समाजवादी बहुत मजबूती से लड़ेंगे और इनको उत्तर प्रदेश की धरती से बेदखल करके इस बार 22 में माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को मुख्यमंत्री बनाएंगे।
सरकार तो कह रही है कि 800 करोड़ रुपए मिला हुआ है आपके सपा नेताओं के लखनऊ में, वहाँ आगरा में, जहाँ जहाँ रेट पड़ी।
देखिए, आपने इनकम टैक्स का ऑफिशियल बयान सुना है, कहीं भी ऐसा है तो आप जरूर हमें बताएं।
पीयूष जैन जी की जहां तक बात है, सिर्फ जैन होने से पम्मी जैन से उनका संबंध नहीं हो जाता। जिस तरह नीरव मोदी के मोदी होने से माननीय प्रधानमंत्री जी का संबंध नहीं हो जाता, उसी तरह पम्मी जैन के और नीरज जैन के संबंध नहीं हो जाता।
केशव प्रसाद मौर्य ने का एक बयान आया है अभी कि उन्होंने समाजवादी पार्टी को बताया कि समाप्तवादी पार्टी, तो इस पे क्या कहना है आपका?
देखिए, स्टूल मंत्री जी हमें ज्ञान ना दें, और जिनको अभी तक कुर्सी नहीं मिल पाई 5 साल में, जो अपने समाज का कुछ भला नहीं कर पाए और स्टूल पे बैठते हैं अभी, और जिनके ऊपर खुद इतने आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं, उसके बाद वो इस तरह की बात करेंगे तो हास्यास्पद।
अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए।